Pawan और Akshara की जोड़ी टूटने के बाद जानिए किस हीरोइन का सबसे ज्यादा फायदा हुआ है भोजपुरी इंडस्ट्री में। तो वो कोई और नहीं है, भोजपुरी की तीन ऐसी हीरोइनें हैं जिनका फायदा सबसे ज्यादा हुआ है और ये तीनों वेल एस्टेब्लिश्ड और वेल नोन है। पहला नाम आता है आम्रपाली दुबे का। जी हाँ, ये Akshara सिंह की भले ही बेस्ट फ्रेंड है, लेकिन जैसे ही Pawan और Akshara का ब्रेकअप हुआ, इन्होंने Pawan सिंह के साथ फिल्म साइन की शेर सिंह। जी हाँ, शेर सिंह ये वही फिल्म है जो काफी महंगे बजट की फिल्म है, जिसकी शूटिंग इस वक्त रुकी हुई भले है, लेकिन जल्द ही स्टार्ट होगी। आपको ये बता दें कि Pawan Akshara का जैसे ही ब्रेकअप हुआ, आपको बता दें कि Pawan सिंह और आम्रपाली की ये फिल्म लाइमलाइट में आई थी। Pawan सिंह Akshara सिंह से इधर ब्रेकअप कर रहे थे और उधर आम्रपाली दुबे इनके साथ फिल्म साइन करने में मशगूल थी। वैसे Pawan सिंह के लाइफ में जब तक Akshara सिंह थी, आम्रपाली दुबे ने उनके साथ सिर्फ आइटम नंबर किए थे, लेकिन जैसे ही Akshara सिंह Pawan सिंह के लाइफ से आउट होती है, वो बकायदा पूरी फिल्म करती है उनके साथ। खैर, ये दोनों बेस्ट फ्रेंड हैं तो ये आपस में समझे, क्योंकि आम्रपाली दुबे का मानना है कि Akshara Singh truly professional girl है, इसलिए इससे उनकी दोस्ती पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। खैर, ये तो रही आम्रपाली दुबे की बात और अब चलते हैं दूसरी हीरोइन की तरफ। जी हाँ, दूसरी हीरोइन है काजल राघवानी। जैसे कि आप सभी को पता है कि मैंने उनको सजन चुन लिया में पहले Akshara सिंह थी और उन्हें रिप्लेस करके काजल राघवानी को लिया गया, तो इसमें काजल राघवानी का फायदा ही हुआ, क्योंकि जब तक Akshara सिंह Pawan सिंह की लाइफ में थी, काजल राघवानी की दाल उनके सामने नहीं गली। लेकिन जैसे ही Akshara सिंह आउट हुई, काजल राघवानी के हिस्से Pawan सिंह के साथ एक बड़ी फिल्म लग गई और आजकल काजल राघवानी के साथ Pawan सिंह की जोड़ी को सबसे फिट माना जा रहा है। आपको यहाँ ये भी बता दें कि काजल राघवानी और Pawan सिंह का मैंने उनको सजन चुन लिया वाला ट्रेलर भी काफी पॉपुलर हो रहा है और होठाली वाला गाना भी लोगों को भा रहा है। तो हुआ ना इसमें दूसरा फायदा काजल राघवानी का। वैसे काजल राघवानी और Akshara सिंह में कुछ खास बनती नहीं है और शायद दोनों एक दूसरे से कुछ खास बनाना भी नहीं चाहती। अब वो तीसरी एक्ट्रेस जिसने अपने करियर को नया बूस्टअप देने के लिए ही Pawan सिंह का साथ पकड़ा, और वो कोई और नहीं, वो रानी चटर्जी है। कहा कभी किसी ने सोचा भी नहीं होगा कि Pawan सिंह रानी चटर्जी के साथ दोबारा काम करेंगे, वो भी पूरे 5 साल बाद। हाँ, Akshara सिंह शायद उनकी लाइफ में रहती तो ये संभव नहीं हो पाता, लेकिन Akshara सिंह आउट क्या हुई, यहाँ तो रानी चटर्जी के करियर की भी बल्ले बल्ले हो गई। तो हमारी ये रिपोर्ट देखने के बाद आप तो अब समझ गए होंगे कि इन तीनों हीरोइनों के लिए वरदान साबित हुआ Akshara और Pawan का ब्रेकअप। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार गॉसिप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।